है गाईज बेलकम बैक टो अनादर वीडियो है अपके आप सब ठीक होंगे आपका भाई आज आ चुक्त है वर्ल्ड का सबसे बिगेस्ट इस्टेडियम आप लोग देख सकते पीसे नरेंद्र मोदी इस्टेडियम तो ज्यादा कुछ बात नहीं करते हैं और अच्छा से आप कड़ में फैला हुआ आप लोग देख सकते हो ओके और एक बार में इसमें एक लाक दस फजार लोग बैट के मैच देख सकते कितना मतलब इञें आपर लोग समझे की कि एक लाक d skip कितना हुए देखने में यह यह लगा है और इसकी और एक खास बाती है बिखे सकते हैं कितंबा बड़ा पार्किंग है और उदर भी पार्किंग है यह पीछे नहीं प्रेस्टिक कर हों लोग देख सकते हैं और इसमें दस अजार टू बेलर मतलब बाइक लग सकती है और यह आने का करण यह है कि इधर से एक फेमस बजरंग बली का मतलब मरंदी रहे हैं आप लोग देख सकते हैं गेट यह सामने दिख रहा है तो वोले बाचमें से कि अंदर जाना मंदीर है तो आने दिया नहीं तो नहीं आने देता आप लोगों को कितना बड़ा है और गाइस इसका उध्गाटन हुआ था आपको 2016 से भूमी पूजन हुआ था इसका 2016 को भूमों पूजन हुआ था और दिसंबर 2020 को यह कंप्लीट हो गया था तो यह वोल्ड का मतलब कितना खुसी का बात है कि मतलब इंडिया में है अपना वर्ल्ड का सबसे बड़ा इस्टेडियम और यहां पर आईपिल मैं चोने वाला था बठ हुआ नहीं कोविट की वजह से आप लोग देख सकते हो कि मैं और थोड़ा उधर से साइड में से दिखाने का कोशिस करता हूं आप लोग को गाइस अभी थोड़ा मैं आपको लोग को अल्ट्रा वाइड में करके दिखा रहा हूं जिससे पूरा यह दिखेगा अच्छा चमक रहा है पार्किंग के लिए अभी थोड़ा बहुत काम हो रहा इदर बाहर पार्किंग वाला एरिया में और वह बंस लगी है जो स्पोट वाले लड़के खेलने के लिए आते हैं लो और उदर से भी कुछ सीशा की तरह दिख रहा अंदर एंट्री पॉइंट कि वाइट कर रहे हैं तो जाना पड़ेगा वह बोल रहे हैं वीडियो नहीं बनाने लाग है तो भी जा रहा हूं बस आज के लिए इतना है नेक्स्ट वीडियो में आई होप आप लोग को आज का वीडियो बहुत ही अच्छा लगा उधर वेट कर रहे हैं सामने के तरफ द इतना दूर हैं वो लोग कि ऐसे प्यार और सपोर्ट बनाएं लोग कि बनाएं गलो तो हो सकते हैं फीचर में अंदर जाके मैं मैंच भी देखूं और आप लोग लिए वीडियो भी बनाऊं हुआस करते दो से फे प्यादा ओचकिन कर दो देलेवं झाल झाल